प्रदेश में एक जुलाई से प्रतिदिन कुरोना का 10 लाख टीका लगाने के लिए राजिसरकार ने माइक्रोप्लान तयार कर लिया है माइक्रोप्लान का क्रियानवन पुखता तरीके से हो इसके लिए प्रदेश में अलग-अलग क्लस्टर बनाकर 17 जून से 26 जून तक ड्राई रन की तहट टीका करल कारिक्रम को बढ़ाया जाएगा इसके तहट प्रदेश के सभी जिलो के एक तिहाई विकास खंडों में चार क्लस्टरों में पाइलट के रूप में इसे क्रियानवित किया जाएगा चिकस्ता एवं स्वास्त विभाग के अपर मुख्य सचीव की और से सोमार को प्रदेश के सभी मंडला युक्तो वाजिला अधिकारियों से लेकर स्वास्त विभाग के सभी मंडलिया अपर निदेशकवा सुबे के सभी मुख्य चिकस्ता अधिकारियों को कारियोजना कि लुक्षे है लिहाज ब रवीकास खंड को इकाई के रूप में तथा शहरी छेतर में शहरी निकाय को इकाय के रूप में लिया जाएंगा इन इकायेों को क्लस्टर्स में इस प्रकार से विभाजित किया जाएगा कि एक महीने के भीतर वैक्सिनेशन टीम सभी क्लस्टर में एक बार अवश्य पहुच जाएं क्लस्टर में टीका करल करनी वाली टीमू के समू को क्लस्टर वैक्सिनेशन ग्रूप कहा जाएगा जिसके संबंद में मुक्य चिगिस्सा अधिकारी डॉक्टर सुधाकर पांडे ने बताया कि 45 प्लस और 18 प्लस के लोगों का वैक्सिनेशन काफी दिनों से चल रहा है जो जागरूग लोग थें उन लोगों ने वैक्सिनेशन करवा लिया जो लोग वैक्सिनेशन के लिए आगे नहीं आ रहे हैं उसके लिए सरकार की योजना है कि कलस्टर की तरहा ग्रूप बनाया जाए दो गाओं, तीन गाओं मिला कर एक सर्वे किया जाए निगरानी समितियों, प्रधानों और दूसरे विभागों के साथ मिलकर लोग की एक लिस्ट तयार की जाए जो लोग उस गाओं में 18 प्लस के उपर है, 45 प्लस के उपर है उनको वेक्सिनेशन के लिए प्रेडित किया जाएगा उनको बिमारी के बारे में और वेक्सिनेशन के बारे में बताया जाएगा और उसके दो दिन बाद हमारे स्वास्तकर्मी टीका करण के लिए उस छेत्र में जाएंगे चाहे हमारा कोई विद्याला हो या सरकारी भवन हो अस्पताल हो वहाँ पर लोग आएंगे और टीका करण कराएंगे ये गतिविदियां दो से तीन दिन चलती रहेंगी यही कलस्टर फिर से दूसरे गाउं में आगे बढ़ जाएगा फिर साथ दिन बाद वही कलस्टर वापस आ जाएगा जहां पर कोई यदि छूटा हुआ है तो उसका भी वैक्सिनेशन हो जाए इस तरह से हम लोग अधिक से अधिक लोगों का वैक्सिनेशन सो प्रतीशत करा पाएंगे उन्होंने कहा कि जन्पद में 21 जून से ट्रायल शुरू कर दिया जाएगा एक जुलाई से व्रिहद रूप से इसका मुबलाइजेशन होगा इस संबन में गुरगपुर्णियों से बात करते हुए मुखे चिक साधिकारी डॉक्टर सुधाकर पांडे ने कहा इधर जो है 45 प्लस के लोगों का वैक्सिनेशन क्योंकि काफी दिन से चल लहा था तो जाकुरुक लोग थे उन्होंने ते वैक्सिनेशन करा लिया अब लोग जो वैक्सिनेशन के लिए आगे नहीं आ रहे हैं तो उसके लिए सरकार की योजना है या विपाब की योजना है कि क्लस्टर की तरह क्लस्टर बनाया जाए गाउं गाउं में दो गाउं तेन गाउं मिला करके सब में सर्वे किया जाए वहां कि नगरानी समिधियां जो है प्रधान जी और दूसरी विभाग के लोगों से मिल करके लोगों की एक लिस्ट तयार के जाए जिससे कि जो लोगी वी उस गाओं में 18 प्लस के उपर हैं 45 प्लस के उपर उनको रुमोबिलाइस किया जाए वह यह बिमारी के बारे में और बारे में उनको बताया जाए और दो दिन बाद जो है हमारे स्वास्त कर में ठीका करन की वहां उसी tengah में जाएंगी जाए जाए जाएंगे कि जहां अगर कोई कुछ चूटा हुआ है तो उसको भी वैक्सिनेशन करा देंगे इस तरह से हम मैक्सिमम और हंडिक पर्शन लोग को वैक्सिनेशन करा पाएंगे तो यह जो जना जो है प्रभावी होने वाली है और 21 से हम इसका ट्रायल सुरू कर देंगे एक ता झाल